हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका हमारे PN PATEL Classes पर। आइए आज देखते हैं नाइन्थ class का बहुपद प्रश्नावली चार दशमलव एक। चूँकि बहुपद का एक इंट्रोडक्शन वीडियो आप देख चुके हैं, अब हम पहले प्रश्नावली का क्वेश्चन हल करते हैं। यदि आप इंट्रोडक्शन वीडियो को पूरी तरीके से देखे हैं तो यहाँ पर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। आइए देखते हैं, निम्नलिखित व्यंजकों में कौन सा बहुपद है और कौन सा नहीं, अपने उत्तर का कारण भी लिखिए। अब जैसे कि आपको जो है बहुपद के परिभाषा में बताया गया था कि ऐसा बीजीय व्यंजक जिसके चर राशि का घात पूर्ण संख्या हो वो क्या कहलाता है, बहुपद। तो यहां पर जो हमको यह व्यंजक दिया गया है इसमें हमको देखना है कि जो चर राशि हैं उनके घात अगर पूर्ण संख्या होंगे तो बहुपद कहलाएगा, अन्यथा नहीं। तो आइए देखते हैं पहला, चार एक्स वर्ग ऋण तीन एक्स धन पांच। यहां पर चर राशि x का घात कितना है, धन दो। यहां पर चर राशि x का घात कितना है, धन एक। यानी कि यहां पर दोनों चर राशि का घात क्या दिया गया है, पूर्ण संख्या, इसलिए ये क्या है, बहुपद है। अगला देखते हैं z plus three upon z। अगर इसको हम सही ढंग से लिखें तो z plus three into z को ऊपर ले जाएंगे तो z का पावर क्या हो जाएगा, माइनस वन। यहां पर तो प्लस वन है यानी कि पूर्ण संख्या है, लेकिन ये माइनस वन हो गया यानी कि पूर्ण संख्या नहीं है, इसलिए ये बहुपद नहीं है। ध्यान रखेंगे, बहुपद नहीं है। अगला अगर देखा जाए वर्गमूल y धन दो वाई धन तीन, इसको भी हम अगर उसके सही घात के रूप में लिखें तो वर्गमूल y है तो y का घात कितना हो जाएगा, एक बटे दो धन दो वाई धन तीन। तो यहां पर ये जो y का घात दिया गया है एक बटे दो, जो कि पूर्ण संख्या नहीं है, इसलिए ये भी आपका बहुपद नहीं है। अगला देखते हैं x वर्ग धन तीन बटे दो, तो यहां पर चर राशि का घात कितना है, धन दो, यानी कि चर राशि का घात पूर्ण संख्या है, तो इसलिए ये क्या कहलाएगा, बहुपद है। और लास्ट देखते हैं x का घात धन दस, y का घात धन तीन और t का घात धन पचास। यहां पर तीन अलग अलग चर राशि लिया गया है, x है, y है, t है, लेकिन हमको उसके घात से मतलब है, तो यहाँ धन दस, धन तीन और धन पचास तीनों पूर्ण संख्या है, इसलिए ये भी क्या होगा, बहुपद होगा।
तो ये जो है आसानी से हम पता कर लिए कि कौन सा बहुपद है और कौन सा नहीं। अगले क्वेश्चन में देखते हैं, निम्नलिखित में x वर्ग का गुणांक लिखिए। X वर्ग का गुणांक मतलब जहां पर x वर्ग है उसके साथ किस संख्या का गुणा है वो क्या कहलाएगा, गुणांक कहलाएगा। जैसे यहां पर तीन एक्स वर्ग धन दो एक्स वर्ग धन तीन एक्स धन दो, क्योंकि यहां पर तीन एक्स वर्ग और दो एक्स वर्ग दोनों के दोनों समान पद हैं, दोनों के चिन्ह भी समान हैं, जुड़ सकते हैं। तो अगर हम जोड़ दें तो ये क्या हो जाएगा, पांच एक्स वर्ग धन तीन एक्स धन दो। अब जो है एक्स वर्ग का गुणांक अगर देखा जाए तो कितना है, पांच। तो यहां आप लिख सकते हैं एक्स वर्ग का गुणांक बराबर पांच। नेक्स्ट देखते हैं, यहां पर एक्स वर्ग का गुणांक कितना दिया है, धन तीन। एक्स वर्ग का गुणांक धन तीन। इसमें यदि हम देखें तो दो ऋण पांच एक्स वर्ग धन एक बटे दो एक्स का घात तीन बोला गया है एक्स वर्ग का गुणांक, तो यहां पर एक्स वर्ग के साथ किसका गुणा है, ऋण पांच। तो एक्स वर्ग का गुणांक हमको यहां कितना मिलता है, ऋण पांच। नेक्स्ट एक्स वर्ग बटे दो धन एक, यदि हम इसको थोड़ा व्यवस्थित लिख दें तो ये ऐसा होगा एक बटे दो एक्स वर्ग धन एक, और यहाँ एक्स वर्ग का गुणांक कितना हो जाता है, एक बटे दो। तो लिख देंगे एक्स वर्ग का गुणांक एक बटे दो। और लास्ट देखते हैं एक्स का घात चार धन एक्स का घात तीन धन एक बटे चार एक्स का वर्ग, तो यहाँ एक्स वर्ग के साथ किसका गुणा है, धन एक बटे चार। तो यहाँ पे एक्स वर्ग का गुणांक कितना होगा, एक बटे चार। तो ये सीधी सी बात है कि गुणांक मतलब किस संख्या का गुणा हो रहा है उसको हम सीधा सीधा लिख देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न बहुपद में x का गुणांक, x का गुणांक यानी कि x के साथ जिसका गुणा हुआ है वो, एवं अचर पद लिखिए। तो इंट्रोडक्शन वीडियो में आपको यहाँ पे अचर बहुपद के बारे में बताया गया था। अचर बहुपद यानी कि जिस पद में, अचर बहुपद नहीं अचर पद, जिस पद में जो है चर राशि न दिया गया हो या फिर बोल सकते हैं चर राशि का घात शून्य दिया हो, वो क्या कहलाता है, अचर पद। अब यहां पर देखते हैं एक्स वर्ग धन एक बटे पांच एक्स धन पांच, बोला गया है एक्स का गुणांक, तो यहां पर x के साथ किसका गुणा है, एक बटे पांच। तो इसमें जो है x का गुणांक हमको कितना मिलेगा, एक बटे पांच। और अचर पद कौन सा होगा, जिसमें जो है चर राशि का कोई उल्लेख नहीं है, जैसे पांच के साथ चर राशि है नहीं, तो ये क्या कहलाएगा, अचर पद। तो x का गुणांक आया एक बटे पांच और अचर पद कितना आया, पांच। नेक्स्ट देखते हैं वर्गमूल दो एक्स धन सात, तो निश्चित रूप से x का गुणांक यहां पर हमको कितना मिलेगा, वर्गमूल दो, और अचर पद क्या मिलेगा हमको, सात। X वर्ग धन दो, अब यहां पर अगर देखा जाए बोला गया है क्या, x का गुणांक, और यहां पर तो केवल x वाला दिख नहीं रहा, तो हम इसको क्या करेंगे, इसको लिख सकते हैं x का वर्ग धन जीरो इंटू एक्स प्लस टू। अब यहां पर x का गुणांक कितना आ जाएगा, जीरो आएगा, और अचर पद में क्या मिलेगा हमको, दो मिलेगा। क्योंकि यहां पर x वाला फैक्टर दिया नहीं था तो हम यहां पर लिखे जीरो इंटू एक्स, क्योंकि इन दोनों का गुणा करेंगे तो फिर से जीरो मिल जाएगा। तो x का गुणांक क्या मिलेगा हमको, शून्य, और अचर पद क्या मिलेगा, दो। अब अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से प्रत्येक का एक उदाहरण लिखिए। घात चार का द्विपदी बहुपद। आपको एक ऐसा बहुपद लिखना है जिसमें दो पद हों, केवल दो पद, लेकिन उसका घात कितना होना चाहिए, चार। तो बहुपद का घात होता क्या है, बहुपद का घात मतलब अगर आपको कोई बहुपद दिया गया है उसमें निश्चित रूप से चर जो है दो या तीन बार आया होगा और उसमें सभी चर राशि में जो है घात अलग अलग लगे होते हैं। जो सबसे अधिकतम घात होता है वही जो है उस बहुपद का क्या कहलाता है, घात। तो यहां पर घात चार वाला बोला गया है, तो आप एक ऐसा पद लिखो जिसमें घात चार लगा रहे, उसके साथ गुणांक कुछ भी रहे, धनात्मक गुणांक रहे, ऋणात्मक गुणांक रहे या गुणांक न रहे, न रहे यानी कि प्लस वन होगा। तो आप एक ऐसा बहुपद लिख दीजिए जिसमें अधि x का अधिकतम घात कितना हो, चार। तो हम लिख दिए x का घात चार, और पद कितने होने चाहिए, दो होने चाहिए। तो यहां पर आप क्या लिख सकते हैं, x का घात चार धन x का घात तीन। ये आपका एक एग्जाम्पल हुआ, ये आपका आंसर हो गया। लेकिन और क्या हो सकता है मैं बता देता हूं। मान लो आप y के रूप में लिखना चाहते हैं, तीन y का घात चार, यहां पर घात चार और घात तीन लिख दिए, कोई जरूरी नहीं है। घात चार लिखो, उसके बाद जो है केवल घात एक भी लिखोगे तब भी चलेगा। तो ये आपका तीन वाई का घात चार धन तीन वाई, देखो दो पद हैं और अधिकतम घात चार है, इसलिए घात चार का क्या कहलाएगा, द्विपदी बहुपद कहलाएगा। और यदि चाहते हैं तो आप और भी लिख सकते हैं। मान लो लिख दिए छह जेड का घात चार ऋण दो। ये भी आपका घात चार का क्या कहलाएगा, द्विपदी बहुपद कहलाएगा। आपको ध्यान रखना है कि पद केवल कितने होने चाहिए, दो होने चाहिए। अधिकतम घात कितना होना चाहिए, चार होना चाहिए। एक घात जो है चार वाला रहे और उसके बाद आगे वाला आप जितना भी घात रखो, घात शून्य वाला भी लिख सकते हो, घात एक वाला लिख सकते हो, घात तीन लिख सकते हो, घात दो भी लिख सकते हो, लेकिन दो पद लिख करके दोनों को घात चार नहीं करना है, नहीं तो फिर वो आपस में जुड़ जाएगा या घट जाएगा और आपका द्विपदी बहुपद नहीं बनेगा, एक पदीय बहुपद हो जाता है। अब इसके बाद देखते हैं घात छह का त्रिपदी बहुपद, अधिकतम घात छह होना चाहिए। चलो लिख देते हैं दो एक्स का घात छह, और टोटल कितने पद होना चाहिए, तीन पद होना चाहिए। तो यहां लिख दो ऋण एक्स का घात पांच धन दो एक्स का घात चार। अब यहां पर देखिए त्रिपदी बोला था हमने, तीन पद लिख दिया, घात छह बोला था, अधिकतम घात छह लिख दिया, बाकी ये दोनों का घात आप जितना लिखो चलेगा। मान लो दूसरा आप लिखना चाहते हो x का घात छह ऋण तीन एक्स धन पांच, ये भी है। यहां पर भी कितने पद, तीन पद, तो त्रिपदी तो हो गया। अधिकतम घात कितना है, छह, तो घात छह का त्रिपदी बहुपद हो जाता है। सेम ऐसे ही घात पांच का एक पदी बोला गया है, केवल एक पद होने चाहिए और घात कितना, पांच, तो क्या लिखेंगे, x का घात पांच, या फिर आप लिखना चाहो दो एक्स का घात पांच तब भी सही है, या फिर आप लिखना चाहो ऋण दो एक्स का घात पांच, ये भी आपका घात पांच का एक पदी बहुपद कहलाएगा। या फिर लिख दो केवल z का घात छह, वो भी है। यहां पर मैं समझाने के लिए दो दो तीन तीन जो है बहुपद लिख रहा हूं, लेकिन आपको आंसर में केवल एक बहुपद लिखना है, जैसे कि यहां पर बोला गया है घात पांच का एक पदी बोला है तो आप इतना लिख दो पर्याप्त है। अगर इसको नहीं लिखना चाहते आप इसको लिख दो पर्याप्त है। तो इस प्रकार से जो है ये हम घात चार का, घात छह का, घात पांच का अलग अलग बहुपद जो है इस प्रकार से लिख सकते हैं। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित बहुपद में प्रत्येक की घात लिखिए। जैसे कि बताया गया है कि यदि कोई भी बहुपद लिया जाता है तो उसमें चर राशि का जो अधिकतम घात है वही जो है बहुपद का घात कहलाता है। जैसे यहां पर देखेंगे तो x का घात तीन, x का घात दो, x का घात एक, तो यहां पर अधिकतम घात कितना है, तीन, इसलिए इस बहुपद का घात हमको कितना मिलेगा, तीन। यहां पर अगर देखें y का घात नौ, y का घात सात, y का घात दो, अधिकतम घात कितना है, नौ, तो इस बहुपद का घात कितना कहलाएगा, नौ। इसमें देखते हैं तीन ऋण y का घात तीन गुणित z, यहां पर थोड़ा सा समझना है।
यहाँ पे हमको जो है बहुपद का घात बोल बताने के लिए बोला गया है। तो यहाँ पे y का घात है तीन और z का घात नहीं दिख रहा है, मतलब कितना है एक, और दोनों का यहाँ पर क्या है गुणा। तो इसका घात तीन और इसका घात एक, दोनों मिला करके जोड़ करके घात कितना हो जाता है चार। अब यहाँ पर y का घात तीन दिख रहा है तो घात तीन लिखेंगे, बोलेंगे गलत हो जाएगा। Y का घात तीन और z का घात एक, चूंकि दोनों के बीच जो है गुणा है, मल्टीप्लाई हो रहा है, इसलिए दोनों के घात जुड़ जाते हैं और वही जो इस बहुपद के घात कहलाएंगे। तो यहाँ पर घात कितना हो जाता है चार। सेम कंडीशन यहाँ पर आने वाला है, x का वर्ग गुणित y, तो यहाँ पर x का घात दो और y का घात एक, टोटल कितना हो गया तीन। यहाँ x का घात कितना एक, तो यहाँ पर जो है इन दोनों के बीच गुणा है तो दोनों की घात आपस में जुड़ेंगे, घात दो और घात एक, तो इसका जो है घात कितना हो जाएगा तीन हो जाएगा। उसके बाद है पांच टी ऋण वर्गमूल ग्यारह, यहाँ पर चर राशि क्या मिला है हमको टी, और उसका घात नहीं दिख रहा, मतलब कितना है एक है, तो इस बहुपद का घात कितना हो जाएगा एक। और चूंकि सात में कोई चर राशि है ही नहीं, हम चाहें तो इसको सात गुणित x का घात शून्य लिख सकते हैं, क्योंकि x का घात शून्य का मान कितना होता है एक, और एक का सात में गुणा करेंगे तो सात ही मिलेगा। तो यहाँ पर जो है चर राशि का घात कितना दिख रहा है जीरो, तो यहाँ पर इस बहुपद का घात क्या हो जाएगा शून्य हो जाएगा। अब इसके बाद देखते हैं निम्नलिखित बहुपदों में से अचर, रैखिक, द्विघातीय एवं त्रिघातीय बहुपदों को छांटिए। अब जैसे यहां पर जो है हम क्या देखें बहुपद का घात, यदि बहुपद का घात शून्य आ जाए तब उस कंडीशन में हम उसको क्या बोलते हैं अचर बहुपद बोलते हैं। यदि घात जो है एक मिले, किसी भी बहुपद का घात एक मिलता है तो उसको बोला जाता है रैखिक बहुपद। यदि किसी चर राशि का घात, चर राशि बोलता हूं, बहुपद का घात अगर दो मिले तो क्या कहलाएगा द्विघातीय बहुपद। और यदि किसी बहुपद का घात तीन मिलता है तब उसको हम क्या बोलेंगे त्रिघातीय बहुपद। तो इसके आधार पर जो है आपको अलग अलग छांटना है। बारह बहुपद दिया गया है, कौन सा अचर, कौन सा रैखिक, कौन द्विघातीय और कौन त्रिघातीय, उसको हमको छांटना है। तो देखते हैं यहां पर देखो अधिकतम घात कितना दिख रहा है तीन, तो ये क्या कहलाएगा त्रिघातीय बहुपद। मैं लिख नहीं रहा हूं, बोल दे रहा हूं, आप लिख लेना। यहां पर अधिकतम घात तीन है इसलिए ये क्या कहलाएगा त्रिघातीय बहुपद। यहां पर अधिकतम घात कितना तीन, ये भी हो जाएगा त्रिघातीय बहुपद। यहां अधिकतम घात कितना दिखता है दो, ये कहलाएगा आपका द्विघातीय बहुपद। यहां पर देखें t का घात कितना है, एक, और घात एक होने पर क्या बोला जाता है, रैखिक बहुपद, तो ये आपका हो जाएगा रैखिक बहुपद। यहां पर घात कितना है, तीन, तो ये हो जाएगा आपका त्रिघातीय बहुपद। और यहां पर आठ केवल दिया है, चर राशि है नहीं, तो वो किसके अंतर्गत आएगा, अचर बहुपद। यहां पर है घात दो, द्विघातीय बहुपद। यहां अधिकतम घात दो, द्विघातीय बहुपद। यहां पर अधिकतम घात एक दिया है तो रैखिक बहुपद। ये आपका चर राशि है ही नहीं तो ये कहलाएगा आपका अचर बहुपद। यहां पर चर राशि आपको दिख रहा है u, घात नहीं है मतलब घात एक, तो ये हो जाएगा आपका रैखिक बहुपद। और लास्ट माइनस थ्री अपान सेवन, यहाँ भी चर राशि है नहीं तो ये भी क्या कहलाएगा आपका अचर बहुपद कहलाता है। तो इस प्रकार से जो है आपका बहुपद प्रश्नावली चार दशमलव एक कंप्लीट होता है। तो आज के वीडियो में जो है इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।